Hello everyone, welcome to my kitchen. आज मैं सूजी के Modak बना रही हूँ। यहाँ पर मैंने वन bowl सूजी ली है, आधा bowl sugar ली है, थोड़ा सा घी लिया है, थोड़ा बादाम का पाउडर लिया है। कढ़ाई को गरम करके हमें इसमें घी डाल देना है। घी को थोड़ा गर्म होने देंगे। इसमें मैं अब एक कटोरी सूजी ले रही हूँ। इसी कटोरी से मैंने तीन कटोरी पानी को अलग से बॉईल कर लिया है। सूजी को हमें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। जब तक रवे का कलर चेंज नहीं हो जाता, इसे तब तक हमें भुनना है। सूजी को भुनने में 10 से 15 मिनट लग जाते हैं। इसे धीमी आंच पर अच्छे से भुनना है। ये तीन कटोरी पानी मैंने गरम कर लिया था, इसे डाल देना है और हमें फटाफट से इसे मिक्स करना है। देखिए कितने अच्छे से पानी मिक्स हो चुका है, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। इसे हमें चलाते रहना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। इसे धीमी आंच पर पकने दें। ये Modak बहुत ही जल्दी बन जाते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सूजी के Modak फटाफट से बन जाते हैं। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। ये देखिए हमारी सूजी का हलवा बन रहा है। पहले हमें हलवा बनाना है, उसके बाद उसके Modak बनाने हैं। अब मैंने यहाँ पर पिसी हुई शक्कर डाल दी है। इसमें शक्कर अच्छे से मिक्स हो रही है। इसे अच्छे से हिलाते रहना है। लास्ट में हम बादाम पाउडर डालेंगे। हमें Modak बनाना है, इसलिए मैंने बादाम का पाउडर बना लिया है। आप इसमें किसी भी ड्राई फ्रूट्स का पाउडर डाल सकते हैं। इसे हम अब थोड़ा ठंडा होने देंगे। हमने एक चम्मच घी बचा लिया था, इसे हम लास्ट में डालेंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। घी को अच्छे से मिक्स कर दें और इसे ठंडा होने दें। 10 से 15 मिनट इसे ठंडा होने दें। उसके बाद हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा प्लेट में निकाल लिया है हलवा। अब मैं इसमें food color ऐड कर रही हूँ। इससे Modak बहुत ही सुंदर दिखते हैं। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये थोड़ा गर्म है, इसे धीरे धीरे मिक्स करें।
ये देखिए अच्छे से मिक्स होने के बाद कलर कितना अच्छा लग रहा है इसका। अब हम इसके छोटे छोटे Modak बना लेंगे। मेरे पास Modak का सांचा नहीं है, यदि आपके पास सांचा हो तो आप उस सांचे में बनाएं, Modak बहुत ही सुंदर बनेंगे। ऐसे छोटे छोटे Modak बना लें। इसी तरह हम सारे Modak बना लेंगे। आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े Modak बना सकते हैं या इसके लड्डू भी बना सकते हैं आप, लेकिन गणपति को Modak बहुत पसंद है इसलिए हम Modak बनाएंगे। ये देखिए हमारे सारे Modak बनकर तैयार हैं। आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें।